Hello Everyone so Welcome to my channel Optometry Solutions So Guys, आज आज हमें टिसकस तरने वाले हैं Eye Drop के बारे जो हमारा क्या है Carboxyl Methyl Cellular Eye Drop जो क्या एक Lubricating Eye Drop है अग Lubricating Eye Drop का काम क्या होता है वो आई जो हमारे Eye जो होती है उसमें Lubrets एक तरा सह को Lubrets रखती है या फिर उसमें Lubricant प्रोवाइड कराती है आईस नहीज़ चिकनापन रहता है हमारी आईज में, वो किसे व्यक्ताइज से रहता है, हमारा लॉब्रीकेटिंग डॉप की व्यक्ताइज है, किसे वज़ाओ बहुत ज्यादाwood न्युदाइज हो जिसको हम डेली यूज में क्या है यूज कर सकते हैं से हम लोग स्टड़ी करते हैं और फिर मुबाइल फॉन यूज करते हैं तो इस डॉप को डालने दैन इसको कोई साइड इफर देखने को नहीं मिले जैसे कि मैंने आपको बताया था जो हमारी लूब्रिकेटिन आइड रॉप है जो हमारी आइज में लूब्रेक्स प्रोवाइड कराती है एक तरह का मौश्राइज है थी हमारी आइज तो इस डॉप को क्या आप डॉर्मल डेली रूटीन में इस डॉप को आप दिन में दो से त्मक्रामार यूछ कर सकते है तो आप दो बार यूज कर लीजिये अगर। नноला मकले आइस को ब्लिंग करना मींज आप दिन में कम से कम एक मिट में 15-16 बार आपको आइस को ब्लिंग करना है जिसी क्या होता है कि प्रॉपर हमारी पुतली होती है उसमें मौश्राइज बना रहा है अइडिशनल लुब्रिकेंट या फिर आटिफिशल देन टिर्स के लिए हम क्या है इस डॉप का यूज कर सकते हैं इसका कोई ऐसा साइड इफेट में गिड्नी में या लीबर में या फिर कहीं भी ऐसा इसका कोई ऐसा साइड इफेट देखने को नहीं मिलता है इसका mild side fact रोता है लग बहुत कम रेर आपको क्या है थोड़ा हलका कुलका vision blur हो सकता है फिर आपको irritation थोड़ा feel हो सकता है देन उसे जादस कोई ऐसी problem इस eye drop को डालने के बार नहीं दिखती और इससे क्या है जो भी हमारी आपके dust particles होते हैं वो निकल जाते हैं तो daily way इस पाप इस drop को 2-3 बार यूज़ कर सकते हैं